हाय दोस्तों, मैं नवीन सचान एक बार फिर आपके साथ लेके आया हूँ आपके लिए the merchant of Venice William Shakespeare की। तो दोस्तों चलते हैं विलियम शेक्सपियर के बारे में तो आप सब लोग जानते ही होंगे और मेरे वीडियो में आप उसके बारे में पढ़ भी चुके हैं, लेकिन एक बार फिर से मैं आपको थोड़ा सा बता दूं विलियम शेक्सपियर के बारे में। विलियम शेक्सपियर, विलियम शेक्सपियर के जो सम प्लेज हैं, 37 प्लेज के समथिंग है। इसके बाद the earliest record we have of the of his life is of his baptism on Wednesday 26 April. Baptism नामकरण हुआ था इनका 26 अप्रैल 1564 को, और इनका जो बॉर्न हुआ बर्थडे मनाते हैं वो था 23 अप्रैल 1564 को। विलियम्स के जो फादर थे जॉन शेक्सपियर उनका नाम था। इसके बाद उनकी माता का जो नाम था, और यहाँ पे विलियम्स फादर का नाम आपको बताया जॉन शेक्सपियर। क्या नाम था? जॉन शेक्सपियर। उनके किसका नाम था? फादर का नाम था। और वो इसके बाद 1560 में स्ट्रेटफोर्ड में ये गए थे, 14 यहाँ पे। इसके बाद यहाँ देखते हैं क्या है, जॉन शेक्सपियर इज 1557। क्या मैरी आर्डन मैरिड हुई थी, इनकी शादी हुई थी। किसकी शादी हुई थी? शेक्सपियर की। Mary Arden who married John Shakespeare in 1557 में, 1557 में मैरिड हुई थी जॉन शेक्सपियर के साथ में। इनके 8 बच्चे थे। कितने? ये जॉन शेक्सपियर कौन है? ये उनके फादर हैं और ये उनकी माँ। दे हैड 8 चिल्ड्रन, उनके 8 बच्चे थे। कितने थे? 8 बच्चे थे। उनमें से जो शेक्सपियर थे, विलियम शेक्सपियर, वो थर्ड नंबर के थे। किस नंबर के? थर्ड नंबर पे। उसके बाद we know that the new King's Grammar School taught boys basic reading and writing. उन्होंने बेसिक रीडिंग एंड राइटिंग अपने किंग्स न्यू ग्रामर स्कूल में सीखी। उसके बाद यहाँ पे, अ, इसके बाद काफ़ी कुछ हमने उस वीडियो में बताया आपको विलियम शेक्सपियर के बारे में, और आपको पढ़ना है तो मेरे वीडियो में आराम से वीडियो को पॉज करके आराम से पढ़ लीजिएगा। इसके बाद हम आपको ले चलते हैं सीधे उनके डाइट जो हुई थी, उनकी डेथ जो हुई थी वो 23 अप्रैल को हुई थी 1616 में। देखते हैं तो आते हैं मर्चेंट ऑफ वेनिस पे। विलियम शेक्सपियर जो मर्चेंट ऑफ वेनिस था, ड्यूक ऑफ वेनिस, Prince of Morocco, Prince of Aragon. ये कौन थे? ये तीन लोग वो थे जो पोर्शिया को देखने के लिए आए थे, क्योंकि पोर्शिया बहुत ही सुंदर थी, उसके पिता ने कहा था उससे जो विवाह करेगा, तीन बक्से उसने चुन के रखे थे। वो कहानी आगे हम आपको बताएँगे। ये ड्रामेटिक पर्सन है, ये इसके पार्ट्स हैं, जो हमारा MERCHANT OF VENICE है ये इसके पार्ट्स हैं। तीन तीनों ने अपना अपना एक संदूक चुना था। Antonio MERCHANT OF VENICE, Venice का व्यापारी था, बेसिनियो उसका फ्रेंड था एंड पोर्शिया का प्रेमी था। Salanio, Salarino, Gratiano friends of Antonio and Bassanio, ये सब फ्रेंड्स थे एंटोनियो एंड बेसिनियो के, ठीक। और ये सारे सर्वेंट ऑफ पोर्शिया, ये पोर्शिया की सर्वेंट थी ये दोनों, ठीक है। इसके बाद पोर्शिया रिच हायरनेस थी वो, ठीक है। इसके बाद नेरिसा हर वेटिंग मैट थी, ये इसके साथ रहती थी, इसकी नौकरानी थी। जेसिका कौन थी? Daughter of Shylock, daughter of Shylock थी जेसिका। देखते हैं अब आते हैं सीधे दोस्तों, ये पार्ट के बारे में मैंने बता दिया। एंटोनियोस कौन था? रिच मर्चेंट ऑफ वेनिस का था, अ ट्रू फ्रेंड उसका एक फ्रेंड था, बेसेनियो। इसके बारे में आते हैं सीधे दोस्तों, समरी पे आते हैं। इसकी समरी क्या है? समरी है इसकी, एंटोनियो, एंटोनियो एक बार की बात है, वेनिस में एक व्यापारी रहता था, उसका नाम एंटोनियो था। वह बहुत दयालु था और सब लोग उसका आदर करते थे। वह बिना ब्याज लिए पैसा उधार दिया दिया करता था। एंटोनियो तथा बेसेनियो, अब बेसेनियो कौन था? एंटोनियो का घना मित्र था, जिसको पैसों की एक बार जरूरत पड़ती है तो वह बेसेनियो के पास आता है, क्योंकि वह पोर्शिया को देखने के लिए जा रहा होता है। वह एक बार पोर्शिया को देख चुका होता है पहले ही, ठीक है ना। तो वह पोर्शिया को एक बार देखने जा रहा होता है तो उसको विवाह के लिए तो उसको पैसे की ज़रूरत पड़ती है, तो अपने दोस्त के पास आता है, एंटोनियो के पास में कहता है दोस्त यार मुझे पैसे चाहिए। लेकिन उस समय एंटोनियो के पास पैसे नहीं होते हैं। बोलता है कि इसमें यार मेरे पास पैसे नहीं, चलो मैं दूसरे महाजन से तुम्हें पैसे उधार लेके देता हूँ। तो इस तरह से वो जाते हैं दूसरे के पास और वहाँ पैसा दे, ए, लेते हैं आके। तो दूसरा किसके पास जाते हैं? साइलॉक के पास। अब यहाँ पे एंटोनियो और बेसेनियो को साइलॉक के पास जाते हैं। साइलॉक जो था वो एंटोनियो, जो एंटोनियो था उससे जलता था, क्योंकि साइलॉक भी एक महाजन था लेकिन ये ब्याज पे पैसे देता था और एंटोनियो जो था वो ब्याज पे पैसे नहीं देता था। अब क्या करते हैं, जब ये पैसा उससे ले लेता है तो साइलॉक जो एंटोनियो था साइलॉक से पैसे लेता है, वो एक बॉन्ड, एक बॉन्ड होता है उस पे दस्तखत कराता है उससे कि अगर तुमने मुझे पैसे नहीं दिए, सही समय पे वापस नहीं किए, तो मैं तुम्हारे शरीर के किसी भी हिस्से के एक पाउंड मांस काट लूँगा, है ना, ऐसा वो बोलता है। तो उसने कहा ठीक है, हंसा, वो हंसा और उसने सोचा कि ये देखो लिखा है यहाँ पे शरीर के किसी भी भाग से एक पाउंड मांस काट सकता था। तो जो एंटोनियो था वो हंसा जैसा कि ये मजाक हो। अब क्या होता है कि अब आगे इसी तरह से चलते हैं तो उसमें देखते हैं कि एंटोनियो जो था उसका जो जहाज़ थे उसके, क्योंकि वो भी व्यापारी थे, उसके जहाज़ जो थे वो लेट हो जाते हैं समुद्र से वापस आने में। अब इधर समय की पूर्ति हो जाती है। अब साइलॉक जो होता है वो जाता है, कहता है हमें पैसे चाहिए, पैसे, वो पैसे की रट लगाता है, तो सब पैसे नहीं दे पाते तो वो उससे बदला लेने की सोचता है, बदला लेने की सोचता है। उसी समय एंटोनियो का एक मित्र था जो बैसोनियो, पोर्शिया उसके साथ चली आती है। तो वो और साइलॉक गुस्सा होता है कि अब तो वह बदला लेके ही रहेगा इससे, है ना। तो बदला लेने के लिए वो सोचता है। अब ये जो बात है वो कोर्ट में जाती है। कोर्ट में जो पोर्शिया होती है वो वकील का रूप धारण करके आती है और उसकी जो फ्रेंड थी वो भी उसके साथ आती है, है ना। उसका नाम था क्या, उसकी फ्रेंड का क्या नाम था, नेरिसा, पोरिसा, पोर्शिया और नेरिसा वकील और क्लर्क के वेश में पहुंची। क्लर्क के भेष में वो कहाँ पहुंची, अदालत में पहुंची, ठीक है। इस तरह से वो अपने अदालत में पहुंची। फिर क्या हुआ, वहाँ मुकदमा हुआ, देखा गया तो वो बोलती हाँ ये बात सही है इसकी, तो ठीक है तुम इसके, वो बोलती पोर्शिया बोलती ठीक है तुम इससे, इसके शरीर से मांस काट लो, लेकिन एक शर्त है, अगर तुमने इसके शरीर के किसी हिस्से से मांस काटा तो खून की एक भी बूंद नहीं गिरनी चाहिए, खून की बूंद नहीं गिरनी चाहिए। जो साइलॉक था वो तो पहले तो प्रसन्न हुआ जब उसने ऐसा कहा कि हाँ ठीक है तुम मांस काट लो, लेकिन जैसे ही उसने कहा कि रक्त की एक भी बूंद नहीं गिरनी चाहिए तो उसके हाँ साइलॉक के तोते उड़ गए, हाथों के तोते उड़ गए, वह भौचक्का हो गया, एकदम पागल हो गए, कह रहे अरे किसी का मांस काटेंगे तो खून तो गिरेगा ही गिरेगा। और दूसरी बात उसने कही कि एक पाउंड से कम या ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो उसने कहा कि ऐसा कैसे हो सकता है। अब पोर्शिया ने उसको रोक लिया और कहा कि शर्तनामे के अकॉर्डिंग तुमने कहा था केवल मांस का गोश्त ही मिलेगा, खून की एक बूंद भी नहीं गिरेगी और कुछ भी नहीं होगा। इस तरह से उसने, पोर्शिया ने एंटोनियो को बचा लिया और जो साइलॉक था उस पर सतर्कनामा भी रखा कि अगर इस तरह से ऐसा नहीं किया तो तुम्हें अब कुछ तो मिलेगा नहीं, पैसे। उसने कहा पैसे दे दो, कहा पैसे तो मिलेंगे ही नहीं तुमको अब, क्योंकि पहले तो तुमने ऐसा कहा कि मुझे पैसे नहीं चाहिए, मुझे तो मांस ही चाहिए, तो इस तरह से तुम्हें पैसे भी नहीं मिलेंगे। और इसमें लिखो शर्तनामे में उसने कहा कि इसकी आधी संपत्ति जो एंटोनियो को दी जाए, दे दी जाए और आधी इसकी सरकार के पास चली जाए, गवर्नमेंट के पास चली जाए। लेकिन जो एंटोनियो था उसने इस शर्त को मानने से मना कर दिया और उसने बोला कि एक शर्त माननी पड़ेगी तुम्हें कि जो तुम्हारी संपत्ति है तुम्हारी मृत्यु के बाद पोर्शिया की हो जाएगी।
तो सारी संपत्ति मृत्यु के बाद सारी संपत्ति अपने लड़की के नाम, लड़की के नाम ये कर देगा। तो साइलॉक ने भी इस शर्त को मंजूरी कर दी और वो वहाँ से चला गया। तो इस तरह से इस नाटक का जो अंत होता है, इस तरह से इस नाटक का अंत होता है। इसमें अंगूठियाँ भी चेंज की जाती हैं क्योंकि उनकी जो पत्नी नेरिसा और वो थी पोर्शिया, उन्होंने अपने पतियों को एक एक अंगूठी दी थी, फिर उसी बेस में वो उनसे वापस मांग लेती हैं तो वो समझ नहीं पाता है कि क्या हुआ, फिर वो लड़ती हैं। ये मतलब इस तरह से इस ड्रामा का यहाँ पे अंत हो जाता है दोस्तों। तो आपको अगर पढ़ना है तो मैंने आप सभी जगह वीडियो में बुक को कर दिया है, आराम से आप वीडियो को पॉज करके इसका सारा अर्थ पढ़ सकते हैं दोस्तों। तो मेरे चैनल को लाइक एंड subscribe ज़रूर करते रहना। मैं ग्रामर पोर्शन भी स्टार्ट करने वाला हूँ जल्द ही, तो वीडियो को पॉज करके आराम से पढ़िए, अपनी सारी प्रिपेयर कर लीजिए। Thanks a lot my dear friends.